अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel unani medicine. Unani medicine में हम जो आज ड्रग पढ़ने जा रहे हैं दैट्स अंजबार। चले तो अंजबार के बारे में आज हम पढ़ेंगे। अंजबार का जो माखज़ है यानी इसका जो ओरिजिन है ये एक नबाती दवा है, यानी ये एक plant origin drug है। इसके मुतरादिफ नाम हम देखेंगे। इसका जो अंग्रेज़ी नाम है that's bistort, या तो हम इसको स्नेक रूट बोलते हैं। और इसका जो बॉटनिकल नेम है यानी इसका जो लातीनी नाम है that's पॉलीगोनम Bistorta. इसके दीगर मुतरादिफ नाम देखेंगे यानी इसके जो वर्निक्यूलर नेम्स हैं वो हम देखेंगे। अरबी में हम इसको बोलते हैं अंजबार और फ़ारसी में इसको अंगबार बोलते हैं। इसकी मॉर्फोलॉजी देखेंगे यानी इसकी माहियत। ये जो है ये एक पौधे की जड़ होती हैं और ये जो जड़ होती हैं ये सुर्खी स्याही माइल होती हैं, ये ब्लैकिश होती है ये। और इसकी जो ये जड़ होती है ये बहुत ही सख्त होती हैं। अगर हम इसका ये पौधा देखेंगे तो ये एक से दो मीटर लंबा होता है और इसके जो पत्ते होते हैं वो भी लंबे और बड़े-बड़े होते हैं, जैसे इस पिक्चर में दिखाया जा रहा है। और इसकी जो फूल होते हैं वो गुलाबी सफ़ेद होते हैं और जो तुख्म होते हैं वो लंबे और चमकदार होते हैं। रीजन्स की बात करें यानी इसके पैदावारी इलाकों की बात करें कि कहाँ कहाँ पे ये अंजबार पाया जाता है, तो हिंदुस्तान में अगर हम देखेंगे तो एक तो कश्मीर में पाए जाते हैं और हिमालयन रीजन्स में पाया जाता है। और हिंदुस्तान से बाहर ये एक तो शाम और इराक़, ईरान और यूरोप में पाया जाता है। ये इस वीडियो में आप देख सकते हैं ये अंजबार का फ्लावर है ये, और ये है इसके लीव्स। ये इसका पौधा है और इसी की जो जड़ है वो हम इस्तेमाल करते हैं। ये इसकी जड़ है। इसकी जो ये जड़ होती है ना, ये बाहर से जो सुर्खी माइल हमने बोला कि ये ब्लैकिश होती है, लेकिन अंदर से अगर आप देखोगे तो ये वाइट कलर की होती है। इसके टेम्परामेंट की बात करें यानी मिजाज क्या है इसका, वो है सर्द व खुश्क। फंक्शंस देखेंगे इसके यानी अफ़आल क्या हैं, तो सबसे पहले ये हाबिस दम है यानी हीमोस्टैटिक, यानी ये खून को रोकता है। अगर कहीं पर भी जरियान खून हो, खून बहता हो तो उसमें हम इस्तेमाल करते हैं। काबिज़ हैं ये यानी एस्ट्रिंजेंट, और ये मुकव्वी मैदा व अमा है, मैदा को ताकत देता है।
मुसक्किन सफ़रा है, यानी सफ़रा सीडेटिव है ये। मुसक्किन हिद्दत दम है, यानी blood coolant. इसके यूजेस देखेंगे, यानी इस्तेमाल हम किस किस में करते हैं ये। तो सबसे पहले जो इसका यूज़ है वो हम करते हैं इसहाल दमवी में, यानी ब्लीडिंग डायरिया। जहाँ पे भी डायरिया हो और वहाँ पे ब्लीडिंग हो रही हो तो वहाँ पे हम इसका इस्तेमाल करते हैं। लाइक dysentery होता है, इसमें हमें ब्लीडिंग नज़र आती है तो इसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। या ब्लीडिंग पाइल्स होते हैं किसी को तो उसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। निफ्स दम में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी किसी को अगर ब्लीडिंग हो रही हो माउथ से तो उसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। नक्सीर में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी epistaxis में किसी को नाक से खून आता है उसमें हम इस्तेमाल करते हैं। और hematuria में हम इसका इस्तेमाल करते हैं, यानी बाउल दम जिसको हम बोलते हैं, तो किसी को यूरिन के साथ ब्लीडिंग होती है उसमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। और निज़फ़ दम यानी hemorrhage होते हैं उनमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। ज़ोफ़ मैदा व अमा हो यानी स्टोमक वीकनेस हो उसमें इसका इस्तेमाल होता है। नौज़िया हो, वोमिटिंग हो उसमें इसका इस्तेमाल होता है। अमराज हिद्दत दम जहाँ पे खून जो होता है ना उसकी गर्मी ज़्यादा होती है तो उसकी हिद्दत ज़्यादा होती है तो उसमें भी हम इसका इस्तेमाल करते हैं। इस हिद्दत की वजह से क्या होता है कि बहुत से स्किन डिज़ीज़ जो होते हैं वो पैदा हो जाते हैं, जैसे कि शरा है, अर्टिकेरिया है और जरब जो कि हम स्केबीज़ को बोलते हैं। तो ऐसे ऐसे डिज़ीज़ जो होते हैं इनमें भी हम anjbar का इस्तेमाल कराते हैं। नफ़ा ख़ास की बात करें तो इसका जो नफ़ा ख़ास है वो है इसाल दमवी और ज़हीर दमवी, यानी जब भी bloody डायरियाज होते हैं तब हम इसका इस्तेमाल करते हैं। anjbar किस चीज़ के लिए मुज़िर होता है? वो सर्द मिजाज वालों के लिए मुज़िर होता है। और मुसल्ले अगर हम देखेंगे इसका तो वो है शहद खालिस और बदल है इसका हुबुल आस। इसके जो मशहूर मुरक्कबात हैं यानी इसके जो ड्रग्स हमें मार्केट में अवेलेबल हैं वो हैं शरबत anjbar और हुब जवाहरी मौलिफ हैं। ज़्यादातर शरबत anjbar का ही इस्तेमाल होता है। केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स की बात करें कि इसमें क्या क्या पाया जाता है तो एक तो इसमें पाए जाते हैं क्यूमरीन्स और फ्लावनॉइड्स पाए जाते हैं और क्विनोन्स पाए जाते हैं। Thank you for watching. Do like, share and subscribe.